मुझा करती बता ही आप क्या बहुत बोलना चाह रहें आप क्या दिखाना चाहरा है आप मुझे बताईए मैं एक मेंटलिस्ट हूँ तो मैं आज आपका माइंडीड करेंगे तो आज मैं आपका माइंडीड करने वाली हूं तो इस एंवलफ में मैंने पहले से कुछ प्रेडिक करके रखा है तो अब मैं आपको एक बात पूशना चाहते हूं कि आपको ट्रावलिंग का शौक है तो आप बताएंगे मुझे कि आप कहां ट्रावल करने वाली है नेक्स्ट डेस्टिनेशन आपका कौन सा है यह आप अपने मन में सोचेंगे और इस पॉसिबल के मुझे किसी भी तरह पता हो यह तो यह ने मैं अपने मन में सोच लिया मैंने के नेक्स्ट ट्रावलिंगे कहां करना है राइट बिल्कुल और मैंने और अल्री प्रेडिक्ट करके लिख कर इस एंवल्ड़ के अंदर रख दिया है कि आप कहां ट्रावल करन कि अफकोस कर सकती हूं मैं तो आप सोचिये उसके बारे में और सोचिये आप कौन से अच्छा ओके नाइस नाइस आइस आइस थोड़ा सा आपका माइंड शिफ्ट करना पड़ेगा बट हां तो आप इस सब को बताएंगे पहली बार कि आप कहां जाने वाले हैं मैं नॉर् नाइस सबस्का नाम सोचा थां यहां से आपको नॉर्दर लाइस कीटे रहां सकता है। तो मैं इधर से पहली बार आपको भी आने चाहते हूं के वनिक्ता है। जाए यह करड़न निकाला है जिस पर मैंने लिखा हुआ है आप इसको देखें गे। Northern Norway. Northern, yeah, नर्वेयर, this is right. Northern Norway is where you are going to be traveling to. Yeah, Norway मैं है Northern Lights, right, good. Absolutely, absolutely. और बताएं आपके बेग्राउंड के बारे में क्या क्या करते हो मैं एक में पॉरा इसका है जिसका नाम है इलुजब अवस्पाइट करते हो मैंने किताब लिखी है जिसका नाम है Beyond the Freshhold of Mind कैसे आप अपने माइंड से कुछ भी जो आप करना चाहते हैं वोड कर सकते हैं तो एक लिए वेरी गुड़ और बाठी आपका आगे क्या इसके बाद में आपका कुछ नए अच्वमेंट आ रहा है कि आप कुछ ऐसा करना चाहते हैं जिससे पुब्लिक को कुछ अच्छा लगे कि वही ऐसा कोई नए प्रुति पारा का ऐसा कोई नए अच्वमेंट कर रही तो एसे तो बहुत सारी चीजह फाइपलाइन में है गिर एक लेटिस ज्टीज जो हमने लाँच की है वो एक और सहसे एक ऑन लाइन कोर्स है क्योंकि पूरी दुनिया ओन-लाइन जा रही है एक उन-लाइन कोर्स है जो नाम है business networking क्योंकि मेरा magic, मेरा जो illusions है, मेरे जो भी mind-bearing corporate shows होते हैं, वो एक बहुती corporate format में होते हैं, तो उसको मैंने use करके, वहाँ पे मैंने कौन से tips of tricks use किये हैं, to make amazing connections with my audience, कि वहाँ पे हम कैसे अपने आप पो एक position पे ला सके, एक recall value ला सके, उसके लिए मैंने पूरा course बनाया है, इसका नाम है, press and connect, और इसमें आप सब go tricks और tips सीख सकते हैं, और magic के माध्यम से, आप कैसे hero बन सकते हैं, आपके conferences में, आपके workplaces में, ये सारी चीजे आपको सथाएगे हैं, ये सारी चीजे आपको सथाएगे हैं, ये गे एने one example for that? येस, I can let me give you a small example of that, मैं आपको करके दि books, आप देख सकते हैं, ये मेरा phone है, और जैसे हम पहली चीज देते हैं, business card, तो मैंने बस यहाँ पे click किया है, और यहाँ पे मेरा business card produced हो गया है, can you see, यहाँ पे ये मेरा business card है, जो मेरा business card यहाँ पे produce हो गया है, और मैं ऐसे करूंगी, तो business card मेरे हाथ में आजाता है, and that's how you can give your business card to your clients, oh wow, very good, good, चाह, आगे आप इससे पहले आपने future में आपी क्या करना चाहोगे, और पहले आपने क्या-क्या किया हुआ है, आप कौन सी countries में जाके किस तरह के shows किये हैं आपने, तो मैं 5 साल की तब से मैं shows कर रही ही, तो मैंने अभी तक more than 45 countries of the world में परफॉर्म किय है, मैंने Queen of Sweden, Prime Minister of Australia, Emperor and Empress of Japan, सारी लोगों के लिए परफॉर्म किया है, और उसके साथ साथ मेरे शोज होते हैं, मैं बड़े लाज शोज करती हूँ, from small audiences, exclusive events जो होते हैं, वहां से लेकर mega shows, जैसे मेरा highest audience रहा है, अभी तक 10,000 people को ऐसे शोज करती हूँ, मैं magic as a medium, एक माधिय की तरह लेती हूँ, और उसके सारी applications बनाती हूँ, जैसे यहां पे मैंने इसको एक business application लिया है, वैसे for weddings, जो दुला दुलन की entry होती है, उसको भी एक magical, theatrical viewpoint मैं देती हूँ, और वैसे उसका application करती हूँ, मैंने already काफी सारे weddings की हैं, जहां पे दुला दुलन के साथ बैठ कर, ह वो perform करते हैं, तो यह किया है, अभी recently, I'm the first mentalist to ever perform on pen and teller fula's show in Las Vegas, तो I'm the first Indian mentalist to perform on that show, तो यह मेरा एक latest achievement है, और इसके साथ साथ मेरे काफी सारे business applications है, जो मैं अपने magic और mind reading के मादल से perform करते हूँ, अप लास्वेगस में भी जाके हैं, जो मैं अपने magic और mind reading के मादल से perform करत किया हैं, वहाँ पर अपने क्या किया है, उसको एक्जेम्पल दे सकते हैं, उसका बिल्कुल, तो यहाँ पर लास्वेगस में मैंने एक वहाँ के तेलिविजिन पर जो American Television Channel है, सीधा पर उसके मैंने परफॉर्म किया, और वहाँ पर ने एक परफॉर्म किया है, एक और तो अगर आपको पावर दी जाए, तो अगर उस पावर को हम जागरत कर सके और आपको एक अनुभफ दे सके, कि आप फ्यूचर में जाके कुछ प्रेडिक्ट कीजिए, और वही चीज़ को, तो हाँ अमेजिग इस, मैं असमें अच्छी बात है, लेकिन मैं वह पावर को आ उनके साथ यह परी चीज़ होती है, और आप जो दुला दुलन की जो बात कर रहे थे, कि आप दुला दुलन के प्रोग्राम में जाते हैं, वहां पर आप क्या करते हैं उनके साथ, तो उनका जो एंट्री होता है, या उनकी जो लव स्टोरी होती है, उसको हम मैजिक के माध करते हैं, और यह परफॉर्मंस जो होता है, वह खुद अपनी शादी में दुला दुलन करते हैं, तो गिव यू एंग्जम्पल, हमने शादी की यहां पर जिसमें दुल्हा और दुलन जो हमने एक कॉंसेप बनाया था, उसका राजा रानी की कहानी, तो मैं स्टेश प्यात को मेरे साथ से खुमाती वर एक गुदा अपयर होता है, एक गुदी अपयर होएँ यह आपक करते हो तो गुद्टी होता है, यह तर बनायको इंप्रेस करना है, तो वह हमें हाथ गुमाता है और वोड़की के पास जाता है और फिर वहां पर रॉमांटिक एक स्टेप होता है एक डांस होता है और जैसे हर प्यार और हर लव स्टॉरी में होता है जगड़ा हो जाता है तो जगड़ा हो जाता है तो बोलते नहीं मुझे नहीं रहना लड़की बोलते है मुझे भी नहीं रहन पूरा पूरा उसका एक concept बनता है, एक conceptualization होता है, उनके पूरे story का, उनके पूरे love story का, life story का, और ये चीज होती है, और ये यहां से फिल स्टेट से गायव होते हैं, पूरे audience में appear होते हैं, वहां से पूरी band बाजा बरात आती है, जो एक elaborate शादी होती है, उस तरह से उसका पूरा बहुत भव्य होता है, वो पूरा residentation, तो हर हर लव story की अलग तानी होती है, तो हमारे एक दूसरे client पे, जिनको अपने शादी में उनको bond, James Bond बनना था, और लड़की को bond girl बनना था, तो उन्होंने वैसा हमने पूरा एक western theme उनके डिजाइन किया, जहां पे James Bond के theme से, उनके apparatus से, उनके चीज़ से, उनके चीज़ से, वो कैसे एक दूसरे को love express करते हैं, तो हर इंसान के अलग कहानी होती है, हम बै किन यह जो चीज़े होती है, यह perform real Dula Dulaan ही करता है, मैं उसका पूरा अरेंज करती हूँ, पूरा अरेंज, आप अरेंज करके देते हो, और करते हैं, दुला Dulaan ही करते हैं, आप अभी Bill Clinton के बारे में कुछ बता है, जो आपने, अमेरिका के जो president थे, आप उनके पास गया थ किया है, और मैं काफी सारा social work भी काम करती हूँ, मैं mental health, environment, human, humanity के लिए काफी सारा काम करती हूँ, तो उन्होंने मुझे बहुत सराया था मेरे काम के लिए, और उन्होंने बुला था कि I should be, you know, trying to do more for society, जो कि हम जितना भी करे कम हैं, और हमें हमेशा कोशिश करनी चाहिए क लोगों के लिए अच्छा काम कर सके, परियादर इनके लिए अच्छा काम कर सके, अब जो नहीं चीज है, mental health, उस पे भी हम focus कर, उस पे भी कुछ अलग काम कर से, आपका success और progress के बारे में बताईए आप, कैसे आप check करते हो, so, so मैं यह कहना चाहूँगी, कि success और progress को track करना तो बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि success हमेशा जो होती है, वो सामने वाले के आपो में होता है, हम को सिफ कोशिश करते हैं, और हर वक एक कुछ नया चीज लेकर आते हैं, नया experimentation करते हैं, क्योंकि हम creative हैं, और कुछ न कुछ नया पन लानी की कोशिश करते हैं, लोगों को तो यह हमारा success हो जाता है, यह हमारा return जो हमें मिलता है कलाकार होने के मातिम से, तो वो हमारा होता है, और progress जो होता है, वो भी, as I say, कोई measurement नहीं होता है, कि इतना progress किया, लेकिन हम अगर हमारे काम को और अपने आपको कल से बहतर बना सकते हैं, और compete with my own self, जैसे बोलते हैं, अगर वो करते हैं, और खुद को और बहतर बनाने की कोशिश करते हैं, तो वो हमारा एक measurement को जो हमें लोग आपको सरात हैं उसे साप से, बिल्कुल लोगों काफी अच्छे रहे हैं, और काफी उन्होंने, they have been very kind, कि उन्होंने बहुत क्यार दिया है, मुझे मेरे काम को करते हैं, और जब वो हो जाता है, तो बहुत खुश होते हैं, और इसी तरह उनका प्रोचाहन हमेशा मतारा है, अच्छा, आपके parents के बारे में बताइए, ऐसा हमने सुना है, कि आप इंडिया के first test tube baby हो, तो, yes, I am one of India's first test tube babies, for sure, और ये लेकिन मैं बोल की हूँ के ये मेरा achievement नहीं है, ये मेरे parents का achievement है, तो ये मैं बहुत खुश नसीब मानती हूँ अपने आपको के मैं history का एक पार्ट रही हूँ, लेकिन ये मेरी achievement नहीं है, so I will just say, I just go with the flow and I am happy to be a part of history, yes, we have to proud for your parents, right, yes, absolutely, mom and dad, good, both, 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 So, ऐसे तो बहुत सारे achievements है, जैसे मैंने एक बहुत amazing show बनाया है, जैसे मैंने कहा आपको mental health के बारे में, तो मैंने एक show बनाया है, जिसका नाम है Two Dreams Come True, ये एक बहुत ही amazing show है, जो focus करता है आज कल के बच्चों के उपर, आज कल के यूथ के उपर, और ये कहानी है, तो मैंने लिखी है, खुद लिखी है, खुद परफॉर्म करती हूँ, खुद बनाई है पूरी स्टोरी, जिसमें लोग जो आजकल के जो बच्चे हैं, जो यूथ है, वो बहुत जल्दी निराश हो जाते हैं, वो बहुत anxiety, depression, बहुत common चीज हो गई है उमें, तो उसको कैसे deal करना, कै इसे उस पर वर्क करके, फिर भी हमारे जो ड्रीम्स है, हमारे गोल्स है, उसको हम कैसे अचीव कर सकते हैं, उस पर ये चीज बेस्ट है, तो बहुत ही इंट्रेस्टिंग प्लॉट है इसका, के एक लड़की है, जो सच में तंग आ चुकी है, वो अपने सपने चाहरी है, औ जैसे आजकल के काफी लोग करते हैं, क्योंकि उनको जल्दी सक्सेस नहीं मिलती है, तो वो निराश हो जाते हैं, तो ऐसी इसकी इस्तिती है, और भगवान उसको आजकल के युके हिसाब से भगवान उसको है, तो चिंता मत कर, मैं तुझे एक स्पेशल रोबट भेज रहा हैं, ताकि हम हमारे ड्रीम को अचीव कर सकें और वो हमारे सारे लाइफ लेसंज्स है तो, कैसे, what about failure, failure राएगा तो क्या करना चाहिए, all that glitter is not gold, वतलब अगर लोग कुछ कह रहे हैं, कुछ कुछ और हैं, तो कैसे उस चीज़ को समझना चाहिए, वहाँत सारे 7 लैसंज्स ह यह होता है सारा चीज होता है और अंत में हम सीखते हैं कि हम कैसे हमारे ड्रीम को रियलाइज कर सकते हैं कैसे अचाहिए आप कुछ नए अचिवमेंट के बारे में हमारे वीवर्स अचाह आपका ये शो अभी पुरा सब लोग देखेंगे तो उसमें वीवर्स को क्या पताना तो I am very open अगर कोई schools है, institutions है, organizations है तो इस शो को अपने audience तक पहुचाना चाहे तो पहुचाना चाहे तो बिलकुल तो मैं ज़रूर कोशिश करूंगी कि वहां आके आपके लिए perform कर पाऊं ताकि ये messaging logo तक जाए और ये बहुत ही एक light take है, हम मतलब बहुत preach नहीं कर रहे हैं, मतलब ऐसा ही करो नहीं बता रहे हैं, हम उसको बहुत light entertainment with an underlining effect हम इस चीज को बता रहे हैं, तो लोग entertain भी होंगे, लोग amazed भी होते हैं, लोग interact भी होते हैं, लेकिन message भी उनके मन में ठीक से चला जाते हैं आप हमारी चैनल को like करें, subscribe करें, and share करें, ठीक है, जरूर मैं करूंगी और आपके जो दर्शक है, भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, on instagram, मेरा handle है, at the rate of social beauty पार एक, on instagram, और आप कोच भी संदेश्चा देना चाहो, तो आप बता हैं, क्या देना चाहोगे, बिल्कुल, पहली बात मैं यह कहना चाहूंगी, thank you, नेला अंटी, मैं उनको बच्पन से जानती हूँ, और thank you so much for inviting me to your channel, and मेरी बात को, मेरे काम को लोगों तक पहुचाने के लिए, आपके network और internet पे लोगों तक पहुचाने के लिए, शुक्रिया, मैं इनके सामने ही बढ़ी हूई हूँ, तो इन्होंने काफी मेरी journey देखी है, कि कैसे grow कर रही हूँ मैं, और इन सब के आशरवाद से, यह सारी च हैं हैं मेरे लिए तो मैं चाहूंगी जादा से जादा लोग इस कला को और सपोर्ट करें तो यू किन फॉलोग में चैनल इंस्टेग्राम और यूट्यूब और पीजबुक मेरा हैंडल है अधरेड़ और मेरा वेबसाइट है अधरेड़ और मेरा जो नया कोर्स है वो नया कोर्स है ओन दे चैनल लॉट वेबसाइट अधरेट और मेरा जो नया कोर्स है इंप्रेसेंड कनेक्ट यह कोर्स अवेलिबल है अन दे वेबसाइट www.krutiparekacademy.com तो प्लीज जितने जादा लोग इस चीज का अनद ले सके और इसका यूस कर सके बेनिफित कर सके तो प्लीज जरूर कीजेगा Okay, Krutty I love you so much and thank you very much. Okay, bye-bye. Thanks. Okay, bye-bye.